हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars और आप देख रहे हैं the all new Kia Sonet HTK और Hyundai Venue S petrol. आज के वीडियो में इन्हीं दोनों गाड़ियों के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि दोनों ही गाड़ियों की लुक्स में, फीचर्स में, प्राइस में क्या-क्या फ़र्क है और क्या-क्या इन दोनों गाड़ियों में सिमिलरिटीज़ है, कौन सी गाड़ी आप लोगों के लिए ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी साबित हो सकती है। तो वीडियो के एंड में शायद आप लोगों के लिए कोई कंक्लूजन निकल जाए और आपको ये डिसाइड करने में आसानी हो जाए कि आपको इन दोनों में से कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए या कौन सी गाड़ी इन दोनों ही गाड़ियों में से आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद रहने वाली है। तो ये आपके सामने है सोनेट का एच टी के वेरिएंट। ये आप देख सकते हैं चारों तरफ से इस गाड़ी को। सेकंड बेस वेरिएंट होने के बावजूद भी काफ़ी अच्छी लुक इस गाड़ी में दी गई है। स्किड प्लेट वगैरह हैं, जो रिम्स हैं वो काफ़ी अच्छी लुक में दिए गए हैं। और ये है आप लोगों के सामने Hyundai venue। Venue का ये एस वेरिएंट है और ये भी आप लोगों के सामने सेकंड बेस वेरिएंट है वेन्यू का। तो मैंने अपने पहले भी एक वीडियो में बात कही थी कि ये दोनों ही गाड़ियां बिल्कुल एक दूसरे की टक्कर के लिए बनी हैं। तो चलिए बात करते हैं इन गाड़ियों के फीचर्स की और शुरुआत करते हैं सोनेट से। सोनेट में जो हेडलैम्प है वो आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलते हैं और उसके बिल्कुल पास में टर्न इंडिकेटर प्लेस किए गए हैं। वेन्यू में भी आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलते हैं, लेकिन जो टर्न इंडिकेटर है वो ऊपर बोनट के पास प्लेस किए गए हैं। सोनेट में आपको फॉग लैम्प्स नहीं मिलते हैं और वेन्यू में भी आपको फॉग लैम्प नहीं मिलते हैं। सोनेट में सिल्वर स्किड प्लेट दी गई है फ्रंट में और वेन्यू में भी सिल्वर स्किड प्लेट दी गई है। सोनेट में जो फ्रंट ग्रिल है वो मैट ब्लैक फिनिश के साथ दी गई है और उसके नीचे सिल्वर फिनिश का यूज किया गया है, लेकिन वेन्यू में जो फ्रंट ग्रिल है वो डीप क्रोम फिनिश के साथ में दी गई है। सोनेट में स्टील रिम्स मिलते हैं सोलह इंच के और वेन्यू में पंद्रह इंच के स्टील रिम्स मिलते हैं, लेकिन जो सोनेट के रिम्स हैं वो एलॉय व्हील की लुक देते हैं। सोनेट में ब्लैक कलर की क्लेडिंग का यूज किया गया है और डोर सील क्लेडिंग दी गई है। दो सौ पाँच एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। वेन्यू में भी ब्लैक कलर की क्लेडिंग का यूज किया गया है, डोर सील क्लेडिंग दी गई है और एक सौ नब्बे एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। सोनेट में जो टर्न इंडिकेटर्स है फेंडर पे दिए गए हैं और O R V Ms body colour में दिए गए हैं। वेन्यू में भी टर्न इंडिकेटर्स फेंडर पे दिए गए हैं और O R V Ms body colour में दिए गए हैं। सोनेट में जो ए पिलर है वो बॉडी कलर में मिलता है, जबकि वेन्यू में जो ए पिलर है वो ग्लोसी ब्लैक फिनिश के साथ में दिया गया है। सोनेट में आपको रूफ रेल्स नहीं मिलती हैं, जबकि वेन्यू में सिल्वर फिनिश के साथ रूफ रेल्स मिलती है। सोनेट में जो डोर हैंडल्स हैं वो बॉडी कलर में दिए गए हैं और वेन्यू में भी डोर हैंडल्स बॉडी कलर में दिए गए हैं। ये है आपके सामने सोनेट की साइड लुक और ये है आपके सामने वेन्यू की साइड लुक। सोनेट में heart beat shape halogen tail lamps दिए गए हैं और वेन्यू में भी क्रॉस पैटर्न शेप में हेलोजन टेल लैंप्स दिए गए हैं। दोनों की काफी अच्छी लुक है। सोनेट में आपको पीछे सिल्वर स्किड प्लेट मिल जाती है, पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं और रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं। और वेन्यू में भी बिल्कुल same reflectors, silver skid plate, parking sensors वगैरह मिल जाते हैं। सोनेट में आपको रियर कैमरा नहीं मिलता है और वेन्यू में भी आपको रियर कैमरा नहीं मिलता है।
सोनेट में रियर डिफोगर्स नहीं मिलते हैं, हाई माउंट स्टॉप लैंप दिया गया और पावर एंटीना दिया गया है, जबकि वेन्यू में रियर डिफोगर्स दिए गए हैं, हाई माउंट स्टॉप लैंप दिया गया है और पावर एंटीना भी आपको मिल जाता है। ये है सोनेट की बैक लुक, काफ़ी अच्छी लुक है बैक से, और ये है वेन्यू के बैक लुक, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त बैक लुक के साथ में। दोनों ही गाड़ियों में लॉक, अनलॉक और पावर बूट ओपनिंग के बटन के साथ में रिमोट कंट्रोल चाबी मिल जाती है। बात करें सोनेट की तो सोनेट में चारों ही पावर विंडोज़ दी गई है, पावर एडजस्टेबल ORVMs दिए गए हैं, सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल्स दिए गए हैं, speakers, bottle holders, umbrella holders दिए गए हैं दरवाजे पे। वेन्यू में चारों ही पावर विंडोज़ दी गई है, पावर एडजस्टेबल ORVMs दिए गए हैं, लेकिन वेन्यू में जो ड्राइवर विंडो है वो वन टच अप और वन टच डाउन फंक्शन के साथ आती है। सिल्वर फिनिश के साथ में door handles, tweeters, bottle holder, speakers दरवाजे पे दिए गए हैं। सोनेट में आपको ड्राइवर सीट की जो हाइट है उसको एडजस्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन वेन्यू में ये ऑप्शन नहीं दिया गया है। सोनेट में आपको लेदर और फैब्रिक की मिक्स सीट दी जाती है एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में, लेकिन वेन्यू में केवल फैब्रिक की सीट दी जाती है एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में। तो ये है सोनेट के डैशबोर्ड की लुक, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी लुक है, ब्लैक और सिल्वर फिनिश का काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन आपको मिल जाता है इस गाड़ी में। और ये है वेन्यू के डैशबोर्ड की लुक, इस गाड़ी में भी आपको ब्लैक और सिल्वर फिनिश का काफी अच्छा कॉम्बिनेशन मिल जाता है। सोनेट में ड्राइवर के राइट साइड में लाइट्स के कंट्रोल, सिल्वर फिनिश के साथ में AC vents, piano black finish के यूज के साथ में स्टीयरिंग, क्रूज कंट्रोल्स नहीं दिए गए हैं, साउंड कंट्रोल वगैरह मिल जाते हैं। वेन्यू में भी आपको ड्राइवर के राइट साइड में लाइट्स के कंट्रोल, सिल्वर फिनिश के साथ में एसी वेंट्स, स्टीयरिंग पे क्रूज कंट्रोल्स नहीं दिए गए हैं, साउंड कंट्रोल्स और टेलीफोनिक कंट्रोल्स दिए गए हैं। सिल्वर फिनिश के साथ में स्टीयरिंग दिया गया है, पियानो ब्लैक का यूज स्टीयरिंग पे आपको नहीं देखने को मिलेगा। और दोनों ही गाड़ियों में आपको डुअल एयरबैग्स मिल जाते हैं। सोनेट में आपको सेमी डिजिटल MID मीटर मिल जाता है, जिसमें कि आरपीएम मीटर, फ्यूल और टेम्परेचर नॉर्मल दिखते हैं, बाकी सभी इन्फॉर्मेशन डिजिटल दिखती है। वेन्यू में भी आपको सेमी डिजिटल MID मीटर मिलता है। एक टनल में आरपीएम मीटर, दूसरे टनल में स्पीडोमीटर और तीसरी जगह में आपको डिजिटल स्क्रीन में बाकी की इन्फॉर्मेशन डिजिटल दिख जाती हैं। तो काफ़ी अच्छी एमआईडी मीटर की लुक है। सोनेट में टू डीन का इंडेस म्यूजिक सिस्टम दिया गया है, जो कि चार स्पीकर के साथ में आता है। USB, aux, Bluetooth, MP3, AM, FM और आईपोड से कनेक्ट हो सकता है। वेन्यू में भी टू डीन का इंडेस म्यूजिक सिस्टम दिया गया है, जो कि चार स्पीकर और दो ट्विटर के साथ आता है। USB, aux, Bluetooth, AM, FM, MP3 से कनेक्ट हो सकता है। सोनेट के डैशबोर्ड पे जो एसी वेंट्स प्लेस किए गए हैं वो स्टीरियो के नीचे प्लेस किए गए हैं। एसी और हीटर मैनुअल दिए गए हैं दोनों ही, और ऊपर छोटी सी डिजिटल स्क्रीन दी गई है। वेन्यू में जो एसी वेंट्स हैं वो बिल्कुल स्टीरियो के दोनों तरफ प्लेस किए गए हैं, पियानो ब्लैक फिनिश का यूज़ किया गया है, मैनुअल एसी और हीटर दिए गए हैं। सोनेट में आपको फास्ट चार्जिंग पॉइंट मिलता है, यूएसबी पॉइंट मिलता है और 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट मिल जाता है। लेकिन वेन्यू में आपको यूएसबी पॉइंट और 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट ही मिलता है। फास्ट चार्जिंग पॉइंट वेन्यू में नहीं दिया गया है। दोनों ही गाड़ियां 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में मिलती हैं और सिल्वर फिनिश का यूज गियर के चारों तरफ दोनों ही गाड़ियों में आपको देखने को मिल जाएगा। दोनों ही गाड़ियों में फ्रंट कप होल्डर्स और ड्राइवर आर्मरेस्ट दिया गया है स्टोरेज के साथ में। ये है वेन्यू का ग्लो बॉक्स कंपार्टमेंट, लेकिन यहाँ पे आपको कूल ग्लो बॉक्स नहीं मिलता है, जबकि वेन्यू में आपको कूल्ड ग्लो बॉक्स कंपार्टमेंट मिल जाता है। तो ये काफ़ी बड़ा फर्क साबित हो सकता है इन दोनों ही गाड़ियों का। सोनेट में फ्रंट में डुअल कैबिन लाइट्स दी गई है, सनग्लास होल्डर दिए गए हैं, लेकिन वेन्यू में वो दोनों ही चीज़ें नहीं दी गई हैं। सोनेट में भी वेन्यू में भी दोनों में ही आपको फिक्स हैंडल्स मिलते हैं, ग्रैब हैंडल्स। स्टीयरिंग को आप टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं, टेलीस्कोपिक एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। बात करें रियर दरवाजे की तो पावर विंडो के कंट्रोल सिल्वर फिनिश में door handles, bottle holder, speakers दोनों ही गाड़ियों के दरवाजों पे आपको मिल जाते हैं। अब बात करें रियर सिटिंग के बारे में तो रियर सिटिंग भी जो है वो दोनों ही गाड़ियों में आपको लगभग एक जैसी मिल जाती है, क्योंकि दोनों ही गाड़ियों में फिक्स हेडरेस्ट के साथ में सीट्स दी गई हैं। रियर आर्मरेस्ट और कप होल्डर्स दोनों ही गाड़ियों में आपको नहीं मिलते हैं। सोनेट में आपको रियर एसी वेंट्स दिए गए हैं सिल्वर फिनिश के साथ में, फास्ट चार्जिंग पॉइंट दिया गया और मोबाइल रखने की जगह दी गई है। वेन्यू में भी सिल्वर फिनिश के साथ में रियर एसी वेंट्स दिए गए हैं, लेकिन पीछे आपको नॉर्मल 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट मिलता है और फोन रखने की जगह भी वेन्यू में नहीं मिलती है। सोनेट में रियर पार्सल ट्रे नहीं मिलती है, जबकि वेन्यू में आपको रियर पार्सल ट्रे मिल जाती है। ये है सोनेट के डैशबोर्ड की लुक, आप देख सकते हैं। एसी वेंट्स जो है स्टीरियो के नीचे हैं तो उससे जो डैशबोर्ड की लुक है वो थोड़ी अलग लगती है। और ये है वेन्यू की लुक, एसी वेंट्स जो है स्टीरियो के दोनों तरफ है तो उससे थोड़ी सी अलग लगती है। दोनों ही गाड़ियों की जो डैशबोर्ड की लुक है वो काफ़ी अच्छी आपको लगने वाली है। सोनेट में जो बूट स्पेस है वो तीन सौ बानवे लीटर का मिल जाता है और जो स्पेयर व्हील है वो पंद्रह इंच का ब्लैक कलर का नॉर्मल स्टील रिम मिलता है। ट्रंक लाइट और हैंगिंग हुक आपको सोनेट में नहीं मिलेंगे। वेन्यू में आपको तीन सौ पचास लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, ट्रंक लाइट आपको मिल जाती है और जो स्पेयर व्हील है वो पंद्रह इंच का नॉर्मल ब्लैक कलर का स्टील रिम इस गाड़ी में मिल जाता है। सोनेट जो है वो ग्यारह सौ सत्तानवे सी सी, बयासी बी एच पी, एक सौ पंद्रह एन एम टॉर्क और अट्ठारह किलोमीटर पर लीटर के एवरेज के साथ आती है। इस गाड़ी में four cylinder smart stream G one point two litre petrol engine use किया गया है और वेन्यू जो है वो ग्यारह सौ सत्तानवे सी सी, बयासी बी एच पी, एक सौ चौदह एन एम टॉर्क और सत्रह किलोमीटर पर लीटर के एवरेज के साथ आती है। इस गाड़ी में four cylinder M P I Kappa one point two litre petrol engine use किया गया है। इसके अलावा सोनेट में आपको फॉलो मी हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, गियर शिफ्ट इंडिकेटर मिल जाता है जो कि वेन्यू में आपको नहीं मिलते हैं। और वेन्यू में आपको एंटी थेफ्ट डिवाइस मिल जाती है, चाइल्ड सीट माउंट्स मिल जाते हैं, impact sensing auto door unlock मिल जाता है, स्पीड अलर्ट मिल जाता है, डोर अजार वार्निंग मिल जाता है और लेन चेंज इंडिकेटर्स मिल जाते हैं जो कि सोनेट में आपको नहीं मिलते हैं। तो आप देख सकते हैं कि बड़ी ही कांटे की टक्कर इन दोनों ही गाड़ियों में है। बड़ा कंफ्यूजन आपको होने वाला है कि वेन्यू लें या सोनेट लें। बात करें इन दोनों ही गाड़ियों के प्राइसेस की तो सोनेट का जो एक्स शोरूम प्राइस है वो सात लाख उनसठ हज़ार रुपये है और जो ऑन रोड कीमत है वो आठ लाख साठ हज़ार रुपये तक जाती है। वेन्यू की बात करें तो वेन्यू की जो एक शोरूम कीमत है वो सात लाख पैंतालीस हज़ार रुपये है और ऑन रोड जो कीमत है वो आठ लाख पैंतालीस हज़ार रुपये तक जाती है। यानी कि वेन्यू सोनेट से दस से पंद्रह हज़ार रुपये तक आपको सस्ती भी मिल जाएगी।
तो बड़ा सोच समझ के आपने गाड़ी लेनी है कि आपके लिए फ़ायदा हो सके और गाड़ी वैल्यू फॉर मनी साबित हो सके।
बाकी दोनों ही गाड़ियां अपनी अपनी जगह काफ़ी अच्छी हैं, तो आप दोनों ही गाड़ियों में से कोई सी भी चूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने भाई को अपना सपोर्ट देते रहिए। अगर वीडियो में कोई गलती हो गई हो या कोई पॉइंट छूट गया हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता देना। वीडियो के एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।